हो ना दिखा तू ना दिखा तू तर्द दुनिया का मेरा झाल से वाल था तू ना दिखा तू तू जाई दू झाल क्या कर रही हो क्या कर यो दिहान से करो काम साजता सफाई करने के लिए दिया है तोडने के लिए नहीं और वैसे भी यह साइट डिजाइन है ना इसमें डस जमी रहती है यह सही से साफ करो इसे पता दिये तुम्हें पांच लाग रुपे का फर्णिचर है यह सारा अचा मैं आपको समान आया है काम बढ़ गया है सारा दिन डस काटूंगी वैसे भी दस साल की तंखा काटनी पड़ेगी तब भी मैं नुकसान पूरा नहीं होगा अचा जौब नाश्टा लगाओ अबीर हो किया गया है तुम्हें क्यों इस बिचारी को बाते सोना थे रहती हो पूरा दिन तो घर का काम करती है तो पैसे पे तो लेती है ना कौन सा मुफस में कर दी है हमारे घर का काम और इन नौकरों पे न नज़र रखनी पड़ती है आपको तो कुछ आइडिया है यह आप जानते हैं अगर यह फर्निचर की सभाई से इस ही नहीं करेगी तो इसकी चमक मान पढ़ जाएगी हर चमकती वी चीज की अहमियत होती है और मेरे ज़र से फर्निचर तो आपके पूरे खांदान में ढूनने से भी ने नज़र आएगा चीजे जरूरत के लिए इस्तमा बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप यकीन करें मैं अजलान और अबीर को जब खुछ देखती हूं ना दिल मुतमईन हो जाता है एक सुकून सा मिल जाता है माशाला अच्छा बई हमें आप से एक शिकायत है जी वो ये कि लाख मना करने के बावजूद आपने अबीर को इतना जाहिस से दिया सब की क्या जूरत थी अल्ला का दिया सब ही कुछ था हमारे घर में ये तो आपका बड़ा पने जो आप इस तरह से सोचती है आप तो जानती है कि अबीर मेरी अकलोती बेटी है अजलान के पास अपनी गाड़ी भी है माशाला और आपने अबीर को जह इसमें गाड़ी देती माशाला माशाला देखे ये चीजें जो होती है ना बेवक्त होती हमने तो बस कोशिश की है कि इसकी खुआइश पूरी करें और अल्हा इसे नसीब करें यह चीज़ें इस्तमाल करने के लिए मुझे खुशी तो इस बात किये कि अबीर को आप जैसे अच्छे रोग मिलें महबत करने वाले आप यकीन जाने कि मेरे लिए अभीर और हमारा में कोई फर्त नहीं तुन बेटियां ने फिल्कुल ठीक कह रही है आप बहुएं तो बेटियां होती है अपनी बेटी तो रुकसत होके दूसरे घर में चली जाती है अच्छा मेरे खाल में बहुत देर हो रही है मुझे चलना चाहिए सब्वाल ही नहीं पैदा होता है इतने टाइम के बाद आई है और खाना खाए बगार चले गए हर्किस नहीं का तकलुप क्यों कर रही है आएंदा जल्दी आ जाओंगी और बैटके खाना खाके जाओंग अच्छा मेरे जाओंगी तुमने वो बाभी मुझे पता ही चला कब मेरा हासे प्लेट छोडगे एंच्छा इम सो सॉरी फुर दिस मेरे जहास का बहुत मेहाँगा सैट था ये इसके प्लेट तोड़के तुम्रे पुरा जहास का सैट बरबात कर दिया जानती हूं किसने का ह हजारों का नुक्सान कर दिया मेरा हजारों का नुक्सान丐 अकर तुम्ही तमीज नहीने बहेन के नए बरतन कैसे इस्तमाल होते हैं तो तुम्मुझगे बता देती, मैं खुद निकाल लेती भाबी, अनुस्काट्र्टा वहाँ, मर गई हो तुम, इतनी जोरदार प्लेटे तोड़ी है मैडम ने, आके सफाई तो करो बिटा, कोई बात नी तूट गया न, और आजाएगा आप तो यही कहेंगी न, क्योंकि आपकी बेटी से जो तूटा है वैसे भी मेरे जहाँ का सेट है, आपको क्या फिकर इसकी यह कौन सा तरीका है मेरे अम्मी से बात करने का मैंने अम्मी से कुछ नहीं कहा है अमारा ने मेरे जहाँ का अतना महंका सेट तोड़के बरबाद कर दिया और यह उसके हमायती बन के दर आगई है तो क्या इस प्लेट की वैडियो मेरे अम्मी से जादा है हजारो का सेट था यह और मेरे भाईयों ने मुझे बहुत महबबस से दिया था क्या मैं एक बात भी नहीं कह सकती बात करने का एक तरीका होता है हां तुम तो यह होगे ना अगर अमारा के जहाद की प्लेट मैं तोड़ती ना तो देखती तुम्हाई जजबात कहां असमानों तक पहुचते पचाप पचाप अमारा की ही गलती है तुम दोनों जगड़के ना बात को ना बढ़ा हां साजदा पता नहीं कहां मर गए यह बहरी हो गई यह घर में सब खारियत है ना ठीक है सब अलगा कराना काफी अरसे बात चक्कर लगा है हां बस मैंने का आप जाया ही जाया अराम से यह लिजे माशालला कलसूम बहन आपके बरतनों की कुलेक्शन बहुत अच्छी है कहां से खरीदे अभी अच्चुली आउंटी यह सब तो मेरे जहेस हैं असल मेरे भाई जो है ना बहुत नाया बहुत कीमती और महंगी चीज़े दिये मुझे और वैसे हमारी यह रिवाज भी है लड़कियों को ना भर भर के जहेस दिया जाती है हाँ ठीक कह रही है महाबाप तो जितना दे उतना ही कम है वैसे कलसूम बहन आपके तो मसे हो गए अल्ला का दिया हमारे हाँ सबी कुछ है हम तो इस हक में ही नहीं थे के अभीर इतना जहेज लेकर आती है यह सब कहने की बाते होती है आप खुद बताएं जहेज आतावा किसको बुरा लगता है कलसूम बहन बस आप तियारी पकड़ ले दिखे दो साल हो गए मंगनी को बहु घर आ जाएगी तो मुझे भी स्रकून मिल जाएगा आपकी अमानत है आपकी बहु हमारे पास आप जब चाहें ब्याकर लेजें आए बैठे बिता बैठो चे असलान बिता माशाला नई गाड़ी ले लिये तो अच्छली आएटी गाड़ी तो मेरे जहेज किये वो मैंने अपने बाइयों से ड्मान की थी के मुझे ब्रैड न्यू गाड़ी चाहिए जहेज में तो उन्होंने गिफ्ट कर दी अरे वाँ अजान तुम्हे तो बैठे बठा इतनी शानदार गाड़ी मिल गए गाड़ी तो घर पे पहले से थी लेकिन अरीबा बहन ने अपनी बेटी के खुशी के लिए गाड़ी भी जहेज में देती यह तो कहने की बात है आँटी आप तो जानती है घर की गाड़ी के कितने काम होते वो परस्लिल इस्तमाल में आती ही कहा है अब आप देखे जब से मेरे जहेज की गाड़ी आई यह ब्रैंड नियू तब से अजान ओफिस भी उसी गाड़ी में जाते है महां पे इनकी बहुत इजब बढ़ गई है और सबको आपके तरह यह लगता है कि वो इनकी गाड़ी है अजलान तुम बहुत किसमत वाले हो तुमें अभीर जैसे बेबी मेले है मैंने तो अपने भाईयों से साफ-साफ कह दिया था कि मुझे इतना जहेज दे कि कई सालों तक मुझे शॉपिंग करने की जरूरत ही ना पड़े और आप जानती है अलहम्दुलिल्ला मेरे भाईयों ने भर भर के जहेज दिया है हर चीज ब्रैंड नी हूं हर चीज मेरी पसंद की वैसे तुम्हारे भाईयों ने पहन के जिमेदारी बड़ी अच्छी तरह नी बात बस अंटी हम भी चाहते हैं कि अमारा की शादी करके अपने फ़र्ज से सुभुक्दोष हां हां क्यों नहीं इंशालला जल्दी वकताने माला है बलके भाई तुम भी त्यारी पकड़ लो अच्छे आय आए आबटा जलान क्या हो गया जलान तुम्हे नहीं नहीं पता के तुमहेंटेुम्ने क्या किया है नहीं बदा क्या किया है ऐसा क्या गुना कर दिया है? मैंने जो आप इतने निराज हो रहे है। किस तरह तुम, किस तरह जहेज की बाते कर रही थी तुम उनके सामने। अम्मी भी शर्मिंदा हो रही थी। क्यों? इसमें शर्मिंदा होने वाली कौन सी बात है। भाई जो सच था वो ही कहा है। हकीकत ही बियान करी थी। कोई जाफी बात तो नहीं किये मैंने। अभीर हमने तुम से कहा था कि इस घर में जयेज नहीं चाहिए हमें। पर तुम बज़त थी। के लड़की का हाथ होता है और तुम इस हाथ से दस्परदाद नहीं होना चाहती दे। तो क्या हो गिया है? कोई खियामत नहीं आ गई है। अगर महां बात करना मना था तो बोल देते मुझसे, मैं चुपचा बैठी रहती। तुम से ना? बात करना ही फजूल है। अगर ममी, आए आए बैठें। काम तो नहीं कर रहे? नहीं, कुछ खास नहीं, आप कहिए। वह बिटा मैं यह कहना चाहरी थी के अमारा की सास आना चाहरी है, शादी की तारीक लेने के लिए। तो ठीक है, आप उने बुला लें, हम तारीक रख लेते हैं। बिटा, तुम तो जानते ही हो, तुमारे अबबा की जिन्दगी में ही जो जाती घरता वो गिर्वी रखा जा चुका है। और तुम तो खुद अपनी जादातर कमाई से खर्जे चुकाते रहते हो। मैं इस बात को समझती हूँ। लेकिन बेटा, वो शादी की तारीक तेह करने आएंगी तो हमें आट-दस महीन हैंगा तो टाइम मिलना चाहिए। देहरों खर्चे होते हैं शादी के। हम में, देखिये, मुझसे जो बन पाएगा तो मैं करूँग। लेकिन आप इसमें देहरी मत केचिये। देखिये, कुछ सेविंग्स हैं मेरे पास, कुछ आपने भी जोड रखा है। तो इंशालला लाने चाहा तो सब कुछ खेरियत से हो जाएगा। इंशालला, खुश रहो बेटा, खुश रहो. अल्ला तुम्हें जिंदगी और खुशियां अता फर्माएग। अल्ला ताला हर एक को तुम्हारे जैसा बेटा नसीब करें। आमीन। वस आप परिशान मत हुआ करें। ये पटाब। आँ बेचे। माशालला, मारा? मारा जोड़ा तो बहाँ खुबसुरत है। आँटी एक्चली ये मेरे जहाज का जोड़ा है। इसने तो सादे से कप्डे निकाल के पहन ले थे, मैंने का खबरदार अच्छे से कप्डे पहनो, क्योंकि मेरी अम्मी ने ना मुझे 101 जोड़े दी हैं जहाज में हाँ और सारी के सारी मेरी फसल के जितना समार आप यहां देख रहेंगे ना, सारा मेरा जहाज है। मतलब इस कमरे में सारी सजावट मेरे जहाज से वी लिये। माशालाव एक्चली मैं अपने भाईयों की ना लाटली बहन है। और आप बस नाम ले आँटी, कौन से ऐसी चीज़ज अम्मी ने मुझे जहेज में नहीं दे। बेटा यह जो तुमने कंगन पहने हुए। यह भी तुमारे महकी की तरफ से है। हाँ, एमरिल्ड, मेरा फेवरिट, मेरे भाईयों ने स्पेश्टी मेरे लिए बनाए। इसके इलावा चार, चार से पांच सोने की सैटें, और दो दरजन सोने की चुलिया। माशालाव तुम्हारे तुम्हारे तुम्हे के वाले बड़े दिल वाले, माशालाव से। मैंने ना गाजर का हलवा खास तौर पे जुबैर के लिए बनाया था। पैक कर दिये। आप जाते हुए लेके जाएगा। अगर जुबैर आ जाता तो बहुत अच्छा होता मुलका तो जाती। आप, आप जानती तो है। जुबैर कितना बिजी रहता है। और अब तो शादी की डेट फिक्स हो गई है। दिनों का पता ही नहीं चलेगा शादी की तियारियों में। वैसे घर से तो मैं यह सोचकर आई थी कि एक माँ के बाद की डेट रखूंगी शादी की, जुबैर और उमारा की लेकिन आपके कहने पर दो माँ के बाद की रखी है। आप तो जानती है न बेहनी। लड़की वालों के धिरू काम होते हैं तैयारियों के। और मेरा जिलान एकी बेट है। जाहरे, सारी जिम्मेदारियां इसके सरपे मेरा बच्चा सब अकेले सम्हाल रहा होता है। हाँ, हाँ, क्यों नहीं। और वैसे भी, माँ बाप जितना भी देदे बेटियों को उतना ही कम लगता है। क्यों अबीर बेटा, मैं बिल्कुल ठीक कह रही हूँ ना। हाँ, हाँ, बिल्कुल ठीक कह रही हूँ आँ अजी हूँ, हमारे यह जबायत है कि ट्रुक भर भर के जहर दिया चाहता है। हम भी बेहन अपनी हैसियत के मताबिक जो बन करेगा अपनी बेठी के लिए जरूर करेंगे। आप हमारे को सबीविकर होता है। वैसे आपने कुछ ने कुछ तयारियां को की होंगी। जाहिर है, अमारा भी इकलोती है। आपकी बहु की तरह। जी जी अंटी, अल्ला ताना ने जब वक्त मुकरर रखा है। इंशाललह सब खेरियत से हो जाएगा। क्यों इंशाललह। जी प्रीस। यह देखें। यह देखें। यह ब्राइडर ड्रेस बनाया है। मैंने हमारा के लिए। और उसे चेक अप करवा दीजेए। मैंने सोचा कि आपको ड्रेस भी दिखा दूँ। और आपसे जरूरी बात भी करी। जी जरूर, कहें। बात में गुणा फिरा करने करोंगी। बेटी को तो जहेज आप देंगे लिए। क्वालिटी का ख्याल कीजिएगा। जहेज मुझे आली शान चाहिए जैसा आपकी बहु लेकर आईए। फरनीचर से लेकर एलेक्ट्रोनिक्स तक। हर चीज हो जहेज में। और हाँ, गारी तो आपने अपनी बहु के जहेज में ली है ना। तो फिर देने का होसला भी रखेंगी। तो प्लीज, गारी थोड़ी बड़ी होनी चाहिए। माशालला, उमारा का भाई कमाऊ है, वो तो मारा का घर बढ़तेगा। और हम भी चार लोगों को शान से जहेज दिखा सकेंगे। बेहन, आप ये कैसी बाते कर रही हैं। पहले तो आपने कभी ऐसी बात नहीं किये। हर बात अपने वक्त पर की जाते हैं। और ये मुनास्य वक्त आ गया कि सारी चीज़े पहले तैकर ली जाए। ताके बाद के जगडों से बच सकें। और मैंने भी कौन सी अंधोनी बात की। आपके बेटे ने भी तो जहेज में सब कुछ लिया है न। तो फिर बेहन को देने में क्या है तरास। वो तो ठीक है लेकिन बहन इतने कम वक्त में हम सब कुछ कैसे करेंगे। अरे बहन करने वाले सब कुछ कर लेते हैं। और आपके पास तो अभी काफी टाइम है। आप आसानी सब कुछ अरेंज कर लेंगे। देखें बहन, हम सुफैद पोश्ट लोग हैं। हमसे जोबन पड़ेगा ना पनी बेटी के लिए। हम सब करेंगे, आप बिफिकर हो जाएं। अमी बिल्कु ठीक कह रही हैं। देखिए आप हमसे आप हमसे आलिशान जहेज की तबक्कुमत कीचिए। एक तो टाइम भी काम है और हम अपनी हैसियत के मताबिक जितना जहेज होगा आपको जरूर देंगे। हमने भूमारा को आला तालीम दी है, तरबियत दी है। जितना बन पड़ेगा हम जरूर करेंगे उसके लिए। वा मियाँ वा। सुस्राज है तो तुमने जहेज में सब चीज़े ली। और तुम्हारी बीवी सब चीज़े सबको गिनवाती पिर रही है। तब तो तुम्हें ख्याल नहीं आया। अब बेहन की बारी आई तो हैसियत याद आ गई। हमने अबीर को सक्ती से मना किया था तो मेरी तरफ से ये रिष्टा खत्म समझते है। अब बेहन, मेरी बात सुने। अब इस ममी की नहीं दो साल हो गए है। तो आप प्रीस क्याल करें, नहीं बहुत बद्नामिय होगी। अगर आपको अपनों इज़त का इतना ही ह्याल है, वो इसको बचाने की कोशिच भी करें। मेरी बात सुने। की बेहनविन मेरी बात सुनें। खुदा के वास्ति या आप ना इस तर। मेरी मेरी बात सुने। सुनी एपू। हज्लान, हज्लान रोको ही नहीं हॉआ तुम्हारी दिखावे की आदत ने मेरी बेहन की खुश क्या चीन ली? शादी तूड़ कई उस मासूम की? अभिर तरहीब अच्छे काम की दी जाती है लालच और दिखावे के इश्तिहार नहीं लगाय जाते तुम जैसे तुम जैसे दिखावा करने वाले लोगों की वज़ा से नाजाने कितनी लड़कियां जो जहेज ना होने की वज़ा से घर में बैटी रहती है अरे जब से घर में आई हो तुम एक गात की रड़ लगा रुखिये जैइस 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 खुश्या कीमती समान में नहीं होती अबीर दिल भिकाओ नहीं होते दिल में जगा करने के लिए महुपत और खुश्या देनी पड़ती है अभी इसी वक्त इस घर से निकल जाओ तुम और जो यह तुम्हारा समान है ना यह तुम्हारा सारा कीमती समान का लोट करवा के मैके भिजवा दूँगा रहले ना तुम इस समान के साथ ने ने अधलान फ्नीज अधल्स प्लीज मेरे साथ और मर तरॉँ बघंद करें मैं आपके बगर नहीं रह सिए ने चोड़ होगे और जोएँ इहां से अजलान कया होगे दिमाग खाशाब होगे कैरा का तुमारा हाम मी दिमाग खाशाब होक कええ मेरा पुस बहुत हो गया तब हो जाओ यहां से और हाँ तराक के पेपर्स भिजवा दूगा मैं तुम्हारे काई अल्यान अल्यान बेटा देख लिया अपने दिखावे का अच्ञा कर दो ना दिखा दू ना दिखा दू तर्द दुनिया का मेरा